नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं जानिए क्यों सोते समय मुंह से निकलती है लार और इस समस्या से छुटकारा पाने के उपाय। कई लोग जब गहरी नींद में होते हैं तो उनके Muh se laar निकलने लगती है। लोगों को सोते समय Muh se laar निकलना आम बात लगती है, जो कि गलत सोच है, क्योंकि शरीर के स्वस्थ न होने पर ही Muh se laar निकलती है। डॉक्टरों के अनुसार लार निकलने के कई सारे कारण होते हैं और जब लार निकलती है तो इसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। Muh se laar निकलने के कारण क्या है वो अब हम आपको बताते हैं। Muh se laar निकलने का मुख्य कारण नाक में एलर्जी होना होता है। कई बार बाजार का खाना खाने से मुंह में ज्यादा लार बनने लगती है और सोते वक्त लार मुंह से बाहर निकलती है। शरीर में ग्लैंड्स होती हैं जो कि लार बनाने का कार्य करती है। गलत तरह का खाना खाने से ये ग्लैंड्स सोते समय अधिक लार बनाने लग जाती है। पेट सही ना होने पर भी सोते समय लार मुंह से निकलती है। इसके अलावा टॉन्सिल्स में सूजन के कारण लार शरीर से बाहर मुंह के द्वारा निकलती है। Muh se laar निकलने पर आजमाए ये उपाय। सोने से पहले करें कुल्ला। रात को हमेशा सोने से पहले कुल्ला करें। ऐसा करने से मुंह में अधिक लार नहीं बनती। दरअसल भोजन करने के बाद मुंह में ज्यादा लार का निर्माण होता है। वही खाना खाते ही अगर कुल्ला कर लिया जाए तो लार की समस्या नहीं होती। पेट को रखें सही। पेट खराब होने पर भी लार बनने लग जाती है और जिन लोगों को एसिडिटी होती है उन लोगों के Muh se laar अधिक निकलती है। इसलिए अपने खाने का खासा ध्यान रखना आपका सबसे पहला कार्य होना चाहिए। केवल सही खाना खाएं, क्योंकि गलत तरह का आहार पेट के लिए काफी दिक्कत भरा होता है और पेट में अनेक प्रकार के रोग होने लगते हैं। अच्छी नींद लें। कम नींद लेने से शरीर पर बुरा प्रभाव पड़ता है और पाचन क्रिया खराब हो जाती है। इसलिए नींद सही से लें और कम से कम आठ घंटे तक सोएं। इसके अलावा खाना खाने के तुरंत बाद ना सोएं। हमेशा खाना खाने के कुछ देर आप घूमें और आप ऐसा करेंगे तो भोजन पचेगा और इससे आपको गैस की समस्या भी नहीं होगी। एक्सरसाइज या योग करें। जिन लोगों का शरीर सक्रिय नहीं होता उन लोगों के मुंह में अधिक लार बनती है, इसलिए आप अपने शरीर को फिट रखें और रोज कम से कम तीस मिनट की एक्सरसाइज और योगा जरूर करें। घरेलू उपचार। Muh se laar निकलने की समस्या होने पर आप तुलसी के पत्ते दिन में दो से तीन बार खाएं। तुलसी के पत्ते खाने से ये समस्या सही हो जाती है। आप चाहे तो तुलसी की चाय भी पी सकते हैं। रोज पानी में फिटकरी मिलाकर इस पानी से कुल्ला करें। ये उपाय करने से मुंह में अधिक लार नहीं बनती, परंतु ये ध्यान रखें कि ज़्यादा फिटकरी के इस्तेमाल से मुंह फट भी सकता है, इसलिए आप फिटकरी सिर्फ एक चुटकी भर ही डालें।
दालचीनी खाने से मुंह से लार निकलने की समस्या खत्म हो जाती है। दालचीनी के पाउडर को आप दूध में मिलाकर इस दूध का सेवन रोज रात को करें। एक हफ्ते के अंदर ही ये समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।